नमश्कार दोस्तों इश्वर सदाव आपका बला करें और आपकी जोलिया इश्वर के आशवाद से हमेशा भरी रहें तो दोस्तों आख बात करेंगे कि सेव जिसे कहते हैं ना कि अगर आप रोज एक सेव खाते हैं तो डॉक्टर भी आपके पास नहीं आते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि हम ये जो सेव खाते हैं ये हमारे स्वास्त के लिए अगर इतना लाप्रद है तो हम कैसे खाएं या किन चीजों के साथ इसका सेवन ना करें ताकि ये फल हमारे लिए सबसे अच्छे तरीके से वर्व कर सके देखे रोज सेव खाना बहुत सारी बिमारियों से आपको बचाता है इंग्लिश में तो कहावत ही भी है कि अन अपल अडे कीप्स दो डॉक्टर अवे लेकिन कुछ ऐसी चीजे हैं जो आइरवेद के अनुसारे दी हम सेव के साथ खाते हैं या सेव खाने के तुरंट बात काते हैं तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है देखे जो सबसे पहली चीज़ है सेव के साथ वो है कभी भी आप सेव के साथ मूली का सेवन नहीं करें अन्यता यह आपके शरीर पे सफवे दाग जैसी समस्या पैदा कर सकता है या तवचा में खुजली राशे यह सुराइसिस जैसी प्रॉब्लम की भी यह प्रॉब्लम को क्रियेट करने में सबसे ज़्यादा वर्क करता है तो हमेशा आयरवेद देखे खाने में आहार और विरुद्दहार इन दो चीज़ों पर बहुत ध्यान देता है तो यदि आप विरुद्दहार खाने के साथ नहीं खाते हैं तो सबसे ज़्यादा अच्छा रहता है आपके स्वास के लिए दूसरी चीज़ जो आपको कभी नहीं खाने चाहिए सेव के साथ वो है दही देखे भूल कर भी दही और सेव साथ नहीं खाएं अगर आपको पानी पीना है या तो आप सेव खाने से 10-15 मिट पहले पी लें या सेव खाने के कम से कम आधे गंटे बाद ही आप पानी पे अनिता ये शरीर में कफ बढ़ा देगा इसके अलावा खटी चीज़ें जैसे की सिरका हो गया, अचार हो गया इन चीज़ों का सेवन कभी भी सेव के साथ नहीं करना चाहिए वरना पेट में गयास और अपच की समस्या हो जाती है इसके अलावा एक बहुत इंपोर्टन चीज़ जो आपको कभी भी सेव के साथ नहीं खानी है और वो है दूद देखें दूद जो होता है उसकी तासीर अलग होती है और जो सेव होता है उसकी तासीर अलग होती है यदि आप दूद और सेव एक साथ खाते हैं तो यह आपके शरीर में पाच्चन सम्मंदित समस्याएं तो पैदा करेगा ही करेगा साथे साथ अन्य भी किसी प्रकार की बीमारियों की संभावना बढ़ जाती इसलिए कभी भी दूद और सेव का सेवन साथ ना करें और इसके अलाबा एक बहुत जरूरी टिप्स जो मैं आपको देना चाहती हूँ हो ये है कि खास कर आप सेव को अखेला खाएं अगर आप खाना काने से पहले खाना चाहते तो आदा एक घंटा पहले खाले या खाना काने के एक घंटे बात खाएं कभी भी कार्भो हाइडरिट और सेव इन दो चीजों को एक साथ नहीं खाना चाहिए अनिता आप सेव के जितने भी गुण है वो कभी भी आपका जो शरीर है वो धंक से एब्जॉप नहीं कर पाएगा तो हमेशा सेव कोशिश करें कि नाश्टे के साथ या नाश्टे के बाद का जो आपका स्नैक्स का टाइम होता है खास करेंदे आपने 8 बजे नाश्टा ले लिया है तो 11 बजे के आसपास आप एक या दो सेव खाले और उसके एक दो घंटे बाद आप अपना लंच ले ले और यदि आपको उस समय समय नहीं मिलता तो आप दो पहर के खाना खाने के बाद जो शाम का जो इवनिंग स्नैक्स से करते हैं उस समय में आप अपनी टी से पहले आप एक सेव का सेवन कर लें और साथ में किसी स्नैक्स और टी का सेवन करें तो सबसे अच्छे तरीके से या आपकी शरी के लिए काम खरीगा तो दोस्तों आशा करती हूं यह छोटी से जानकारी आपके लिए फाइदे मंद होगी यदि आपको पसंद आए तो क्रिपय आप हमारे चनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेर करना ना भूले तो फिर मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार